Hello students, this is Anand Shekhar and I welcome you all on Engineers Adda 24/7। Students, आप लोगों के साथ Adda247 की टीम बनी हुई है शुरू से लेके आखिर तक, जब तक आपका सिलेक्शन नहीं हो जाता है आपको प्रिपरेशन करवा रही है। इसी में एक स्टेप और क्लोजर हम अपने टारगेट तक पहुंचते हुए सरकारी नौकरी के लिए एसएससी की तरफ से मौसम विभाग में आईएमडी इंडियन मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट में जो 990 वैकेंसीज हैं साइंटिफिक असिस्टेंट के लिए, उसके बारे में थोड़ा सा मैं आज डिस्कस करने वाला हूं। I hope आपने नोटिफिकेशन देख लिया होगा। जो नोटिफिकेशन है अगर आपने नहीं देखा है तो इस बात का ध्यान रखना है। एटीन्थ ऑफ अक्टूबर, थर्टी सितंबर से इसका फॉर्म फिलिंग स्टार्ट हो गया है। एटीन्थ ऑफ अक्टूबर तक आपको इसका फॉर्म फिल करना है, तो ये लास्ट डेट चूक नहीं जाओ, एटीन्थ अक्टूबर से पहले पहले ये फिल कर देना है। और इसका जो फॉर्म फिलिंग का कॉस्ट है वो भी बहुत कम है, हंड्रेड रुपीज़ ओनली। हंड्रेड रुपीज़ में आप ये फॉर्म फिल कर सकते हो। अगर यहाँ पे एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की बात करें तो आपका जो एज लिमिट है that should be less than thirty years, है ना। और टोटल वैकेंसी यहाँ पे बात करें तो 990 वैकेंसीज हैं। डिफरेंट क्राइटेरिया हैं, क्या क्या आपने किया होना चाहिए। तो फर्स्ट is कि आपने बीएससी किया हो और बीएससी कंप्यूटर साइंस या फिजिक्स में होना चाहिए। अगर कंप्यूटर साइंस या इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी में है तो एक सब्जेक्ट, एक सब्जेक्ट आपका फिजिक्स होना जरूरी है। उसके अलावा मैथमेटिक्स है, कंप्यूटर एप्लीकेशन है, जो भी हो, बट एक सब्जेक्ट फिजिक्स होना जरूरी है। अच्छा, इसके बाद अगर हम यहाँ पर बात करते हैं कि पेपर किस तरीके का इसमें होने वाला है, तो इसमें 120 मिनट्स में टोटल 200 क्वेश्चंस होंगे। मींस फास्ट अप्रोच के साथ आपको क्वेश्चंस को, सारे क्वेश्चंस को अटेम्प्ट करना होगा। अगर टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चंस 100 में बात करें तो दो पेपर यहाँ पे रहने वाले हैं। पेपर वन, पेपर वन जो होगा वो जनरल पेपर है, that will be for each and every branch. लेकिन पेपर टू जो होगा यहाँ पे तीन चॉइसेस हैं, either you attempt with physics और with computer science and IT और with electronics and telecommunication. 100 questions इसमें यहाँ पे आपके टेक्निकल पार्ट से रहने वाले हैं और ये जो चार पार्ट्स हैं इनमें ईच एंड एवरी से 25 क्वेश्चंस बनने वाले हैं। तो टोटल ये 200 क्वेश्चंस रहेंगे। अब यहाँ पर ये बात हो जाती है कि इस एग्जाम के लिए प्रिपेयर कैसे करें और कब तक प्रिपेयर करना है। तो जैसे आपको मैंने बताया eighteen of October last date of form filling है और जो एग्जाम की टेंटेटिव डेट है वो दिसंबर में है। दिसंबर में आपका जो एडमिट कार्ड है वो मिलेगा और फिर उसके बाद दिसंबर में एग्जाम होगा। ये टेंटेटिव डेट है, अगर आगे नहीं बढ़ता है तो हम ये मान के चल सकते हैं दिसंबर is the last date. तो आपके पास समय बहुत कम है और समय कम होने की वजह से Adda247 की टीम आपके लिए लेकर के आ रही है dedicated batches for these preparation. In vacancies के लिए यहाँ पे अगर हम बात करें तो फिजिक्स से कुछ लोग फिजिक्स से अटेम्प्ट करेंगे, कुछ लोग कंप्यूटर साइंस एंड IT से हैं अगर तो वो इससे अटेम्प्ट करेंगे, और जिन लोगों ने डिप्लोमा किया है इलेक्ट्रॉनिक्स एंड टेलीकम्युनिकेशन में वो डेफिनेटली इससे अटेम्प्ट करेंगे। तो तीनों के लिए अलग-अलग डेडिकेटेड बैच स्टार्ट हो रहे हैं जिसमें टेक्निकल वाला पार्ट और नॉन टेक्निकल वाला पार्ट दोनों यहाँ पर करवाए जाएंगे। तो आप यहाँ पर बैचेस देख सकते हैं, ये साइंटिफिक असिस्टेंट के लिए, ELECTRONICS ENGINEERING के लिए जो बैच स्टार्ट हो रहा है, there was काफी लोग मुझसे सेशंस में पूछ रहे थे कि इसके लिए बैच कब स्टार्ट होने वाला है, तो ये बैच आज ही टेंथ ऑफ अक्टूबर को स्टार्ट हो रहा है। टेंथ ऑफ अक्टूबर को ELECTRONICS ENGINEERING के स्टूडेंट के लिए बैच स्टार्ट हो रहा है, जिसमें कंप्लीट जो नॉन टेक्निकल वाला पार्ट और टेक्निकल वाला पार्ट है वो पूरा कवर किया जाएगा। इसके अलावा अगर हम कंप्यूटर साइंस, अ, की बात करें और फिजिक्स की बात करें तो फिजिक्स के लिए भी आज ही टेंथ ऑफ अक्टूबर से बैच स्टार्ट हो रहा है, लेकिन कंप्यूटर साइंस के लिए थोड़ा सा लेट, मींस नेक्स्ट वीक से एटीन्थ ऑफ अक्टूबर से ये बैच स्टार्ट हो रहा है। अच्छा, बैच का जो टाइमिंग होगा वो nine A M to seven P M रहने वाला है। You can see here nine A M to seven P M, means nine A M से लेकर के सेवन पी एम तक के बीच में स्लॉट्स, टाइम स्लॉट्स में आपकी क्लासेज होंगी यहाँ पर, और ये बहुत इंटरेक्टिव मैनर पर क्लासेज रहने वाली हैं हमारे Adda247 की ऐप पर। तो Adda247 की ऐप पर जाकर के इन कोर्सेज को आप एक्सेस कर सकते हो। किस तरह से एक्सेस करोगे, आपको डेफिनेट सिंपल सा एक काम करना है, आपको गूगल बाबा के पास पहुँचना है और गूगल बाबा के पास जाके सर्च करना है Adda247। आपको सबसे पहले Adda247 की ये वेबसाइट मिल जाएगी। यहाँ पर आप जाके कोर्सेज को देखेंगे, आपको पता होगा Adda247 सभी ब्रा-, अ, सभी एग्जाम्स के लिए प्रिपरेशन करवाता है। तो यहाँ पर ये जो SSC IMD का एग्जाम आपको मिलेगा, ये मिलेगा गेट एंड इंजीनियर एग्जाम्स में। यहाँ पर SSC IMD को आप जाकर सेलेक्ट करेंगे तो यहाँ पर ये जो कोर्सेज हैं, तीनों कोर्सेज ये आपको मिल जाएँगे। ये तीनों कोर्सेज अलग-अलग ब्रांचेस के लिए आपको मिल जाएँगे। आप अगर ELECTRONICS ENGINEERING के स्टूडेंट हैं, आपने इलेक्ट्रॉनिक्स से डिप्लोमा किया है तो आप इलेक्ट्रॉनिक्स वाला बैच ज्वाइन करेंगे। अगर आपने कंप्यूटर साइंस या कंप्यूटर एप्लीकेशन से बीएससी किया है विद वन सब्जेक्ट फिजिक्स, या फिर आपने फिजिक्स से बीएससी किया है तो उसके लिए भी डिफरेंट बैचेज हैं। अगर आप लेट सपोज इस बैच में जाकर के देखते हो तो यहाँ पर आप देख सकते हो it will have six months validity. Six months की वैलिडिटी यहाँ पर इसलिए दी जा रही है क्योंकि दिसंबर में टेंटेटिव डेट ऑफ एग्जाम है, हो सकता है कभी किसी रीजन से कभी-कभी ऐसा हो जाता है एग्जाम की डेट आगे खिसक जाती है, तो उस केस में आपका रिवीजन बना रहे, आपको और कंटेंट मिलता रहे, आपको टेस्ट मिलते रहे, इसलिए सिक्स मंथ्स तक यहाँ पर हम आपके साथ बने रहेंगे। तो सिक्स मंथ्स की इसकी वैलिडिटी होगी। टोटल अगर हम बात करते हैं तो यहाँ पे फाइव हंड्रेड आवर्स का ये होगा, और अलग-अलग ब्रांचेज के लिए जो नॉन टेक्निकल और टेक्निकल जो सब्जेक्ट्स हैं उसके अकॉर्डिंग यहाँ पर प्रिपरेशन पूरी तरीके से करवाई जाएगी। अच्छा, यहाँ पर इस कोर्स में आपको ये जो कॉस्ट दिख रही है ये कॉस्ट नॉमिनल कॉस्ट है, लेकिन इसको और ज़्यादा अफोर्डेबल और ज़्यादा नॉमिनल बनाने के लिए you can use some offers. तो यहाँ पे Adda247 की तरफ से अभी अक्टूबर में ये सेवेंटी फाइव परसेंट ऑफ का ऑफर लग रहा है। अगर आप इसको अप्लाई करेंगे तो यहाँ पर ये ओनली ट्वेंटी एट हंड्रेड का रह जाएगा। बहुत सिंपल, ट्वेंटी एट हंड्रेड ये सौ रुपये फॉर्म फिलिंग, तीन हजार में आप साइंटिफिक असिस्टेंट बन सकते हो। लेकिन अगर इसमें और आपको इसको और एफिशिएंट करना है, कॉस्ट एफिशिएंट करना है, तो you can use the code G six five seven, G six five seven अगर ये कोड आप यूज में लेके अप्लाई करोगे तो यहाँ पर ये और कम हो जाएगा, that is twenty six hundred forty four plus hundred rupees means सत्ताईस सौ पचास रुपए में आप साइंटिफिक असिस्टेंट बन जाएंगे। और जैसे एग्जाम होने के बाद आप रिटर्न एग्जाम है, इसमें कोई इंटरव्यू नहीं है, उसके बाद जब आप ज्वाइन करेंगे तो फिर उस केस में आप साठ हज़ार रुपये महीने कमा रहे होंगे इनिशियल स्टार्टिंग में, और ट्वेंटी फोर में ये और बढ़ने वाला है अभी, ठीक है। तो आपको इसके लिए ये कोड माइंड में रखना है, that is G six five seven. इस कोड को यूज में लेकर के you will get this very low cost for this complete course of six months. आप और भी किसी भी तरीके के एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हो अगर, तो इसी ऐप पर जाकर के आप जी सिक्स फाइव सेवन अगर कोड यूज में लेंगे तो आपको एक्स्ट्रा इसमें वन परसेंट का ऑफ मिलेगा। अगर आप वेबसाइट पर जाने की बजाय अगर गूगल प्ले स्टोर से Adda247 की, अ, ऐप इंस्टॉल करके वहां ये कोड यूज में लेंगे तो उस केस में आपको एक्स्ट्रा इसमें वन परसेंट ऑफर मिल जाएगा। I hope आप लोग रेडी होंगे अपनी प्रिपरेशन को स्टार्ट करने के लिए, क्योंकि जितना जल्दी हम प्रेजेंट में वर्क करना स्टार्ट कर दें उतना जल्दी हम अपने फ्यूचर को सुधार सकते हैं। तो आपसे मिलते हैं इन लाइव बैचेज में जल्दी ही। मुझे लगता है कि आप इन बैचेज में पेड कोर्सेज में ज्वाइन कर रहे होंगे और बहुत इंटरेक्टिव मैनर में हम पढ़ रहे होंगे। उसके अलावा इसी यूट्यूब चैनल पर हम मिलेंगे, जैसे इलेक्ट्रॉनिक्स एंड टेलीकम्युनिकेशन के लिए ऑलरेडी एक बैच स्टार्ट हो चुका है जिसमें इवनिंग में टेन पी एम पर क्लास होती है। इसी तरीके से अदर ब्रांचेज के लिए भी जल्दी स्टार्ट होने वाला है। तो मिलते हैं अगले आने वाले सेशंस में, तब तक के लिए good bye, all the best.